Hello friends, welcome to my channel. Today we will understand the meaning of dare in Hindi. आज हम समझेंगे Dare का मतलब हिंदी में। Dare मीन्स हिम्मत, हिम्मत करना, साहस करना, जोखिम उठाना, चुनौती देना, उकसाना। Dare has two different meanings. Dare के दो अलग मतलब होते हैं। Firstly it means when you do something by showing courage. मतलब जब आप हिम्मत दिखाकर कुछ करते हैं, यानी बिना डरे कोई भी काम करते हैं, उसको हम Dare कहते हैं। And secondly it means when you challenge someone in order to see their courage. मतलब जब आप किसी की हिम्मत देखने के लिए या उसका साहस परखने के लिए उसे चुनौती देते हैं तो उस चुनौती को भी हम Dare कहते हैं। Now we will understand through examples. अब हम इसे उदाहरण के द्वारा समझेंगे। How dare she come here? उसके यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई? इस उदाहरण में Dare का प्रयोग हिम्मत के लिए किया गया है, यानी कोई भी काम बिना डरे करना। They gave him a dare to jump from the building. उन्होंने उसे इमारत से कूदने की चुनौती दी। इस उदाहरण में Dare का प्रयोग चुनौती के लिए किया गया है, यानी साहस परखने के लिए। Now let's recap. Dare का मतलब हिम्मत, हिम्मत करना, साहस करना, जोखिम उठाना, चुनौती देना और उकसाना होता है। Dare has two different meanings. Dare के दो अलग मतलब होते हैं। Firstly it means when you do something by showing courage. मतलब जब आप हिम्मत दिखाकर कुछ करते हैं या कोई भी काम बिना डरे करते हैं, उसको हम Dare कहते हैं। And secondly it means when you challenge someone in order to see their courage. मतलब जब आप किसी की हिम्मत देखने के लिए या फिर साहस परखने के लिए उसे चुनौती देते हैं, उसको भी हम Dare कहते हैं।